नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको कुछ वीडियो से मैं पढ़ा रहा हूं कि ग्रहों का गोचर के ऊपर, ग्रहों का जो गोचर है, ग्रह जब एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं, जो वो इंसान के ऊपर प्रभाव डालते हैं, वो कैसा प्रभाव डालते हैं, उसके बारे में मैं विभिन्न वीडियोस में आपको बता रहा हूँ। और विभिन्न ग्रहों के गोचर के बारे में बताया है आपको अभी तक सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध और गुरु, इन ग्रहों के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि जब ये अपनी राशि चेंज करते हैं तो मानव के ऊपर कैसा प्रभाव ये डालते हैं। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि शुक्र जब अपनी राशि चेंज करता है, जब शुक्र ग्रह अपनी राशि चेंज करता है तो मानव जीवन पर क्या प्रभाव डालता है। शुक्र जब उस राशि में आता है, शुक्र जब उस राशि में आता है जिस राशि में जन्मकालीन चंद्रमा है आपका, आपका जन्मकालीन चंद्रमा कुंडली में आप चेक कीजिए डी वन चार्ट में कि आपका जन्मकालीन चंद्रमा कहाँ है। जिस राशि में जन्मकालीन चंद्रमा है आपका, उस राशि में अगर शुक्र आएगा तो आपको सब प्रकार के भोग प्राप्त होंगे, धन प्राप्त होगा, स्वास्थ्य वृद्धि प्राप्त होगी, आपके सारे काम बनेंगे, बहुत अच्छा समय होता है, आपका नेम फेम होगा। और अगर दूसरे भाव में गोचर करे शुक्र, दूसरा भाव यानी जहां आपकी जन्म राशि है उससे दूसरे भाव में शुक्र गोचर करे तो धन का आगमन होता है, धन प्राप्त होता है इंसान को। तो आप देखिए कि आपके लिए शुक्र का गोचर कैसा है। पारिवारिक संबंध बढ़ते हैं, वाणी बढ़, वाणी अच्छी होती है, वाणी के थ्रू आप अर्जन कर सकते हैं, धनार्जन कर सकते हैं, आप अच्छे बच्चों को अच्छे संस्कार दे पाते हैं, अच्छा खाना प्राप्त होता है, क्योंकि दूसरे भाव से हम खाने का भी बात करते हैं तो अच्छा खाना प्राप्त होता है। ये सब चीजें भी हम लोगों को देखनी चाहिए, यानी जो भी दूसरे भाव से रिजल्ट मिलते हैं वो सब रिजल्ट हमें अच्छे मिलते हैं। शुक्र यदि जन्मकालीन राशि से तीसरे भाव में गोचर करे, देखिए शुक्र का गोचर जो होता है वो बहुत अच्छा होता है, नॉर्मली वो मैक्सिमम भावों में अच्छे फल देता है। शुक्र एक बहुत अच्छा ग्रह है, शुभ ग्रह तो है ही नैसर्गिक रूप से, उसके साथ साथ वो उसका गोचर विभिन्न राशियों वालों पर अच्छे असर डालता है। कुछ एक दो राशि, दो तीन राशि ऐसी है जिन पर वो अच्छा असर नहीं डालता, बाकी सब राशियों वालों पर वो अच्छा असर डालता है। तो शुक्र यदि उस राशि से गोचर करे जहां आपकी जन्म राशि से तीसरी राशि, तीसरा घर है, अगर जो आपकी जन्म राशि जहां तीस है, आपकी डी वन चार्ट में जहां आपकी जन्म राशि है उससे तीसरे घर में शुक्र गोचर करे तो धन की वृद्धि होती है, सुंदर उपकरण मिलते हैं आपको, छोटे भाई बहनों से प्रेम आपका बढ़ता है, खेल कूद में आपका शौक बढ़ता है, अगर खेल कूद में टीम में सिलेक्शन होना है तो आपका टीम में सिलेक्शन होता है। जो भी तीसरे भाव से संबंधित चीजें हैं वो आपको मिलनी शुरू हो जाती हैं। इसी प्रकार शुक्र यदि उस राशि में गोचर करे जो आपकी जन्म राशि से चौथी राशि है, जो आपकी जन्म राशि से चौथी राशि है, शुक्र यदि उस राशि में गोचर करे तो सुख प्राप्त होगा, मानसिक शांति प्राप्त होगी, मित्रों में वृद्धि होगी। वो समय प्रॉपर्टी खरीदने के लिए बहुत अच्छा होता है। आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहेंगे आपको प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा। आप व्हीकल खरीदना चाहेंगे आपको व्हीकल का सुख मिलेगा। आप लग्जरी व्हीकल खरीदना चाहेंगे आपको लग्जरी व्हीकल का सुख मिलेगा, माँ का सुख मिलेगा। यानी जो भी चौथे भाव से चीजें देखते हैं वो आपको अच्छी मिलेगी। शुक्र का पांचवां गोचर, यानी शुक्र उस राशि से गोचर करे जो राशि आपकी जन्म राशि से पांचवें भाव में है, तब संतान की प्राप्ति होगी, संतान सुख प्राप्त होगा। वो समय भी बहुत अच्छा है जब आप शेयर्स में पैसा लगा सकते हो, आप कोई बड़ा बिजनेस कर सकते हो। आप बड़ा बिजनेस करोगे या बड़े बिजनेस के लिए बड़ी बड़ी मीटिंग कर सकते हो आप, सक्सेसफुल मीटिंग होंगी आपकी उस, उस दौरान। जो भी बड़े बिजनेस से संबंधित आप काम करोगे तो सब सक्सेस होगा, क्योंकि पांचवें भाव से संबंधित जो भी चीजें हम देखते हैं उसके आपको अच्छे फल मिलेंगे। शुक्र का छठा गोचर अच्छा नहीं होता, यानी आपकी जन्म राशि से छठी राशि में शुक्र अगर गोचर करे तो विपत्ति लाता है, कष्ट लाता है, रोग पैदा होने के चांसेस हो जाते हैं, ऋण बढ़ जाता है आपके ऊपर, शत्रु आपके पैदा होने शुरू हो जाते हैं या शत्रु आपके ऊपर हावी होना शुरू हो जाते हैं। इस तरह की समस्याएं आपके साथ शुरू हो जाती हैं। कंपटीशन में आपको सफलता नहीं मिल पाती। जो भी छठे भाव से चीजें देखते हैं उन चीजों में कमी आ जाती है। सातवां गोचर शुक्र का, सातवां गोचर भी अच्छा गोचर नहीं होता। शुक्र यदि उस राशि से गोचर करे जो आपकी जन्म राशि से सातवें नंबर पे पड़ती है तो वो गोचर अच्छा नहीं होता। वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम आती है, आपके बिजनेस पार्टनर से आपको प्रॉब्लम आ सकती है, आपके प्रोफेशन के अंदर आपको प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि सातवां भाव आपके दसवें का दसवां भाव होता है। आपकी विदेश यात्रा आप करें कोई तो वो आपकी विदेश यात्रा असफल हो सकती है। इस तरह की समस्याएं पैदा हो सकती है जो भी सातवें भाव से संबंधित है। लेकिन यही शुक्र अगर जन्म राशि से आठवीं राशि में गोचर करे तो संपत्ति प्राप्त होती है, कलह खत्म होती है, पीड़ा खत्म होती है। अगर कोई लंबी बीमारी चली आ रही हो तो वो भी खत्म होती है। आप कोई इन्वेंशन कर रहे हैं, कोई रिसर्च कर रहे हैं तो रिसर्च कंप्लीट होती है। आप कोई आविष्कार कर रहे हैं तो आविष्कार कंप्लीट होता है या उसको करने में बहुत मदद मिलती है आपको। जो भी आठवें भाव से चीजें आप देखते हैं वो सब में आपको सफलता प्राप्त होती है।
शुक्र का नवा गोचर, यानी शुक्र आपकी जन्म राशि से नवी राशि में गोचर करे तो सुख की प्राप्ति होती है, भाग्य की वृद्धि होती है, आप तीर्थ यात्रा करते हैं, आपके पिता से संबंध अच्छे होते हैं, बहुत अच्छा रहता है वो। जो भी काम आप स्टार्ट करेंगे उस काम में आपको सफलता मिलेगी। लेकिन यही शुक्र का गोचर अगर दसवें भाव में हो जाए, आपकी जन्म राशि से दसवीं राशि में शुक्र का गोचर हो जाए, जन्म राशि से दसवीं राशि काउंट कीजिए, वहां पे शुक्र का गोचर हो जाए तो कलह उत्पन्न हो जाती है, प्रोफेशन में प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है, आपके आपकी बॉस से लड़ाई झगड़ा होना शुरू हो जाएगा प्रोफेशन के अंदर। हो सकता है कि आपको, अगर आप पे कोई इंक्वायरी चल रही है या आप पे कोई चल रहा है तो सस्पेंशन वगैरह भी हो सकता है। तो ये सब चीजें देखने वाली कि उस वक्त कैसा माहौल चल रहा है, उसके हिसाब से आप फलों को बताएंगे। शुक्र का ग्यारहवां गोचर भी अच्छा नहीं होता। हालांकि जितने ग्रह हैं शुक्र के अलावा वो सब ग्यारहवें भाव में गोचर, जन्म राशि से ग्यारहवीं राशि में गोचर अच्छा करते हैं, लेकिन शुक्र ही एक ऐसा ग्रह है जो जन्म राशि से ग्यारहवीं राशि में अच्छा गोचर नहीं देता। वहां लाभ की कमी आती है, भय आदमी के अंदर पैदा होता है, बड़े भाई बहनों से रिश्ते इतने अच्छे नहीं हो पाते। आपकी आपके जो भी काम करने जाएंगे, आपकी जो डिजायर्स हैं, आपकी जो इच्छाएं हैं, वो पूरी नहीं हो पाती, जो भी ग्यारहवें भाव से संबंधित चीजें देखते हैं। लेकिन यही शुक्र यदि बारहवीं राशि से गोचर करे, आपकी जन्मकालीन राशि जो है उससे बारहवीं राशि से शुक्र गोचर करता है तो बहुत अच्छा होता है। आपका व्यय तो होता है, लेकिन वो व्यय सत्काम पे होता है, सत्कार्यों पे व्यय होता है आपका, शुभ फल प्राप्त होते हैं आप। विदेश में आपका सेटलमेंट होता है, आपको वीजा मिलता है, ये सारे काम आपके हो जाते हैं जो भी बारहवें भाव से संबंधित चीजें होती है। तो ये था शुक्र के बाद, शुक्र के बारे में आपको यहाँ तक सब समझ में आया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ। अगर समझ में आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, उससे मोटिवेशन बढ़ता है। और इसके अलावा हम लोग क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं astrology की, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। नमस्कार, जय श्री कृष्ण।